प्रसिद्ध गायक कैलाश खेर jaisalmer पहुंचे हैं और इस दौरान हमारे संवाददाता श्रीकांत व्यास से खास बातचीत की है। उन्होंने कहा कि स्वर्णनगरी की सुंदरता से अभिभूत हो गया, जैसे सुना उससे ज्यादा खूबसूरत स्वर्णनगरी है। देखिए रिपोर्ट।
में हमारे साथ है मशहूर गायकार, हर दिल की धड़कन, शंकर भोलेनाथ के भगत kailash kher जी। kailash kher जी jaisalmer में हैं और कहीं ना कहीं जो है jaisalmer भगवान शिव से जुड़ा है और यहाँ की संस्कृति जो है वो भी शिव से जुड़ी है और आप वहाँ के भगत एक बार यहाँ आए हैं, मरु महोत्सव में आए हैं, कैसा लग रहा है और किस तरह से देखते हैं इस सबको?
जी, मैं तो ये कहूँगा कि आप मुझे इंट्रोड्यूस करने वाले थे कि सोनेरी धरती swarn nagari में सुनहरी आवाज़ के धनी kailash kher आए हैं, जो अपने शिव की अलख जगाएंगे मरु महोत्सव में। लेकिन कोई बात नहीं, आपका काम मैं ही किए देता हूँ। और आज मरु महोत्सव में पूरे कैलासा की एक जोत जगेगी यहाँ पर अध्यात्म की। और ये जो धरती है, सुनहरी धरती तो ये है, लेकिन ये अध्यात्म की भी धरती है और ये वीरों की भी धरती है और ये धोरों की धरती है, ये टीलों की धरती है। यहाँ के पत्थर में, यहाँ की मिट्टी में, यहाँ की हवाओं में सोना है सोना, और सुनहरी चमक से यहाँ के लोगों की जो मुस्कान है वो भी दिखने को मिलती है आराम से। आप ये समझिए, कोई लड़ता भी है यहाँ पर तो उसमें भी प्रेम झलकता है। और ये इतनी शांत और इतनी सरल जगह है। क्यों? क्योंकि ये तपोभूमि मैं मानता हूँ। यहाँ पर बड़े-बड़े वीर पराक्रमी तपे हैं, उन्होंने इस सीमावर्ती क्षेत्र से हमारे भारत को बचाया है। तो इसलिए ये परशु, परशुराम की परसा जो है, भगवान महादेव के जो सबसे बड़े भक्त रहे हैं, उनका परसा आज हम देख कर आए, वही हमें प्राप्त हुआ हमारी इंडियन आर्मी से, उसी का उन्होंने मोमेंटो बना रखा है। तो वो यहाँ का सूचक है, यानी एक ये सुरक्षा कवच का एक पूरा प्रमाण है जिसका नाम है ये पूरी धरती jaisalmer.
क्या कहेंगे jaisalmer में किस तरह से जो है वो लोगों का उत्साह देखने को मिला है जब से आप आए हैं? क्योंकि सामान्यतः देखने को मिलता है मशहूर गायकार जब आते हैं तो लोग मिलने को तरसते हैं, और लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि हर एक बच्चे से जुड़ा, हर किसी के दिलों की धड़कन बन चुके हैं आप। क्या कहना चाहेंगे इस सोने की धरती में किस तरह से जो है सोने सा दिल देखने को मिला?
जी, मैं यही बताना चाहता हूँ कि देखिए, ये जो भोलापन है यहाँ पर, ये भोले की नगरी है, भोलों की नगरी है। इस, इस बात को ना कभी भूलें और ये भोलापन अपना मिटने ना दें। मैं मानता हूँ कि शूरवीरों की ये पावन नगरी है jaisalmer, लेकिन अपने अंदर का जो भोलापन है, जो ये भोले का अस्तित्व है, मेरे महादेव का जो आपके अंदर सबके अस्तित्व है, इसको बिल्कुल मिटने ना देना, क्योंकि बाहर से कठोर अंदर से मुलायम, यही तो मेरे भोले महादेव का स्वरूप है। और यदि आप लोग उससे ओतप्रोत हैं तो इसका मतलब शिवत्व आपके अंदर व्याप्त है।
तो आज शिव की अलख जगेगी सारी रात और कैलासा के सुर गूंजेंगे सारी रात। बस आ जाइए जैसलमेर, जितना उत्साह आप दे रहे हैं, जितना प्रेम आप हमें दे रहे हैं, उससे चौगुना हम दे के जाएंगे आपको। बस इतनी सी बात है कि एक आज के शो के बाद एक नई बात मैं बताना चाहता हूं। बहुत दिनों के बाद मैं एक टीवी शो कर रहा हूं, जो कि टीवी शो का एक तरह जो अब तक आए हैं उन सब का समझ लीजिए उस्ताद शो आ रहा है, जिसका नाम है I P M L. Zee TV पर 26 तारीख से 8 बजे से होगा शुरू। और सब अपना टीवी देखिए, सब अपना जी फाइव एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। मुंबई वॉरियर्स नाम की टीम का मैं हूं कैप्टन। ये
क्या कहना चाहेंगे, जैसलमेर में है और सबसे बड़ी बात कि जैसलमेर में आपके आने के साथ ही लोगों का उत्साह जो है वो मरु महोत्सव को लेकर बढ़ चुका है। India News के दर्शकों से क्या कहेंगे, किस तरह से अपील करेंगे India News के माध्यम से कि इस मरु महोत्सव को कोरोना के बाद सक्सेस बनाए?
हाँ देखिए, जैसलमेर वैसे तो ये धरती मैंने जैसा बताया कि शिव से ओतप्रोत है और आप लोग सब भोले के भोले हैं, फिर भी एक तो मरु महोत्सव में अपना जिम्मेदारी से पार्टिसिपेशन कीजिए, आइए, नाचिए, गाइए, कैलासा संग झूमिए, और जितनी गाइडलाइंस हैं उनका भी ख्याल आप रख ही रहे हैं। और कोरोना को अपने उत्साह से ही मात दीजिए साहेब, हारिए ना हिम्मत बिसारिए ना राम। दूसरी बात, जब ये शो हमारा हो जावे तो 26 तारीख के बाद से हमारा जो शो शुरू हो रहा है उस पर वोटिंग भी ज़रूर करिए, क्योंकि वोटिंग से ही टीम जीतेगी। <laughs>
और सबसे बड़ी बात, जैसलमेर एक ऐसा शहर जिसे आपने ही अपनी भाषा से परिभाषित किया, ट्विटर पे एक ट्वीट किया और उसके बाद लोगों में उत्साह बढ़ा। क्या मानते हैं मरु महोत्सव में इस संगीत संध्या के बाद किस तरह से जैसलमेर में आपके सुर यादगार पलों के रूप में लोगों के दिलों में रहे?
मरु महोत्सव में इस बार कैलासा की अखंड जोत जगेगी संगीत की, और मैं बता रहा हूं कि एक ऐसा हो जाएगा जैसे कि वाह भाई वाह, इतिहास तो रचा गया, अब बस यहीं से फॉलो होगा, अब यहाँ से खड़े हो गए तो यहीं से लाइन शुरू होगी, ऐसा हो जाएगा। फिर।
हमारे साथ थे मशहूर गायकार kailash खेर साहब और लगातार मरु महोत्सव को लेकर उत्साह जो है इनके आने से दुगुना चौगुना नहीं दस गुना हो चुका है। India News के लिए श्रीकांत व्यास, जैसलमेर।
इसी के साथ इस बुलेटिन में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।